Rajasthan motor vehicle sub inspector के लिए आपके पास केवल और केवल थ्री डेज बचे हुए हैं। सैटरडे से, इसी सैटरडे से आपका एग्जाम है। होप सो कि आपकी प्रिपरेशन पूरी हो गई होगी, नहीं हुई है जितनी हुई है उसको रिवाइज जरूर करें। अब आपके कुछ क्वेश्चन थे, लास्ट स्टेज चल रहा है, तो मैं भी सोचा कि ये चीज़ें आपके मैं बता देता हूं ताकि आपके मन में आपके मन में एक स्टेबिलिटी सा रहे। पहली चीज़ ये पूछ रहे थे आप लोग कि जो मैं टेस्ट का लिंक ग्रुप में शेयर कर रहा हूँ, Telegram चैनल या ग्रुप की मैं बात कर रहा हूँ Manu Academy के, वहाँ पे कुछ मैंने आपके सब्जेक्ट से रिलेटेड, मोटर व्हीकल एक्ट से रिलेटेड कुछ टेस्ट सीरीज शेयर किए हुए हैं। आप में से काफ़ी सारे लोगों ने उसको अटेम्प्ट किया, बहुत ज़्यादा तो अटेम्प्ट नहीं किया, मैं अब दिखा दूंगा बाद में आपको पूरी लिस्ट, बट जितने लोगों ने अटेम्प्ट किया, आपका क्वेश्चन ये था कि हमारे मार्क्स तो दिख जा रहे हैं बट बाकी लोगों को तो दिखाओ कि हमारे जो कंपटीटर हैं वो कितना स्कोर कर रहे हैं। दूसरी इंपॉर्टेंट बात कि आप में से कुछ लोगों का मैसेज आ रहा था कि आप हमें ये बता दो कि जो नॉन टेक्निकल वाला पोर्शन है, जीएस जीके वाला, उसमें से क्या पढ़ के जाए, अभी तक हमने कुछ नहीं पढ़ा या फिर बहुत मामूली सा पढ़ा है, तो इन दो तीन दिनों में अगर कुछ पढ़ सकते हैं जिससे स्कोर इंप्रूव हो जाए तो क्या करें। तो ये दो तीन टॉपिक्स हैं जिसको मैं यहाँ पे टच करने की कोशिश करूंगा। ये सारे टॉपिक हम टच करेंगे। इससे पहले चलते हैं टेस्ट सीरीज के एनालिसिस पे, ताकि आपको एक आइडिया हो कि जो लोग एग्जाम में बैठने वाले हैं, हालांकि उनमें से काफ़ी कम लोग यहाँ पे अपीयर हुए हैं, बट एक आइडिया तो मिलेगा ना कि क्या स्कोर कर रहे हैं वो लोग। तो चलिए आगे देखते हैं। तो यहाँ पे आपको नजर आ रहा है ये मोटर व्हीकल एक्ट, जिसके कुछ seven seven to ten question ही आपके एग्जाम में आते हैं, तो बहुत ज़्यादा आपको घबराने की जरूरत नहीं है। बट मैं ये ट्रेंड बता रहा हूँ क्योंकि ये भी नॉन टेक्निकल का पोर्शन ही है एक तरह से, भले आपके टेक्निकल के सिलेबस में दिया गया है बट है नॉन टेक्निकल नेचर का ही। तो यहाँ पे आप देख पाओगे कि जो मार्क्स हैं आपके वो एवरेज जैसे ही हैं। ये देखो, ये सारे कैंडिडेट किसके लिए अपीयर हुए हैं, इसीलिए मैंने पूछा भी था कि आप लोग जो एग्जाम देने वाले हो जिसकी प्रिपरेशन करो किसकी, तो मैंने ये फिल्टर कर लिया। हालांकि ये टेस्ट सीरीज जो है हज़ार लोगों से ऊपर लोगों ने दिया हुआ है, बट मैंने केवल उनको फिल्टर किया हुआ है जो आपके एग्जाम से रिलेटेड है ना। तो आप देख पाओगे कि एवरेज मार्क्स हैं इसमें 50 में 28 मैक्सिमम है। अब इस ये भी आप देख पाओगे कि मैं किसी को जानता नहीं, आपने अपने घर से दिया है, कैसे दिया है, देख के दिया है, खुद से दिया है, बट मैं ये अज्यूम करके चल रहा हूँ कि आप ऑनेस्टी के साथ खुद को टेस्ट करने के लिए टेस्ट सीरीज दिए होंगे। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि एवरेज मार्किंग है ना नॉन टेक्निकल पोर्शन का। हालांकि जो प्योर नॉन टेक्निकल आपका जीके जीएस उसका टेस्ट मैंने नहीं लिया हुआ है, ये मोटर व्हीकल एक्ट का टेस्ट है, नेचर इसका भी नॉन टेक्निकल है। तो आप यहाँ पे देख पाओगे कि एवरेज है। अब बहुत ज़्यादा लोगों ने तो नहीं, मुझे लगता है कि 40 से 50 लोगों ने अटेम्प्ट किया है ये। बट यहीं पे अगर टेक्निकल की बात करें तो टेक्निकल के मार्क्स आप देखोगे लोगों के बहुत अच्छे हैं। मतलब इसीलिए मैं कह रहा हूं कि टेक्निकल में डिफरेंस क्रिएट करना बहुत ज़्यादा मुश्किल है। नॉन टेक आपको करने पड़ेंगे अगर आपको डिफ्रेंशिएट किए डिफ्रेंशिएट करना, अपने कंपटीटर को पीछे छोड़ना है तो नॉन टेक्निकल आपको करना पड़ेगा। यहाँ पे आप देखो 50 में आउट ऑफ 47, 43, 42, मतलब काफ़ी अच्छा स्कोर किया हुआ है, मैक्सिमम लोगों ने स्कोर किया हुआ है अच्छा ना। डेफिनेटली काफ़ी सारे लोगों के एवरेज मार्क्स भी हैं, बट आप ये मान के चलो कि अगर आप यहाँ पे भी एवरेज करोगे तो सिलेक्शन के चांसेस डिक्रीज हो जाएंगे आपके, बिल्कुल ऊपर वाले लोग ही सेलेक्ट होंगे, क्योंकि टेक्निकल में डिफरेंस जो सेलेक्टेड कैंडिडेट हैं उनके टेक्निकल के मार्क्स अराउंड अराउंड सेम रहने वाले हैं, 10-20 नंबर 25 नंबर का डिफरेंस रहेगा। नॉन टेक्निकल में बहुत ज़्यादा डिफरेंस रहेगा। तो यहाँ पे आप देख पाओगे कि काफ़ी सारे लोग बहुत अच्छा कर रहे हैं। एक तो ये टेस्ट है किसका, ये ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग एंड मेंटेनेंस, और भी टेस्ट सीरीज में दिखा देता हूँ, कुछ एक दो का छूट भी गया होगा और भी मैंने लिए थे। ये देखो ये 60 का था, ये क्या है, आईसी इंजन और व्हीकल पोल्यूशन का है। बहुत ज़्यादा क्वेश्चन रहने वाले हैं आईसी इंजन और व्हीकल पोल्यूशन के, बहुत ज़्यादा आपके टेक्निकल में। टेक्निकल में ऑटोमोबाइल और इसका वेटेज बहुत ज़्यादा है, बाकी थोड़ा बहुत fluid mechanics, thermodynamic basic, refrigeration basic, वो सारा चीज़ें हैं, बट ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन आपके यही रहने वाले, 90% क्वेश्चन आपका ऑटोमोबाइल से रिलेटेड ही रहने वाला है। यहाँ पे भी देखोगे लोगों ने बहुत अच्छा स्कोर किया है, 60 में 53, 51, 50। तो आप देख पा रहे होगे कि टेक्निकल आप लोगों का प्रिपेयर्ड है और वो रहना भी चाहिए क्योंकि आप लोग टेक्निकल की प्रिपरेशन कर रहे हो। प्रॉब्लम कहाँ पे होगी, नॉन टेक्निकल वाले में होगा। और यहाँ पे भी वो सा, वही सारे कैंडिडेट आपको दिखेंगे जो बेसिकली राजस्थान के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं, बाकी सबको मैंने फिल्टर कर दिया है, केवल उन्हीं कैंडिडेट्स को रखा है जो राजस्थान एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं। तो आप देख पाओगे काफी सारे लोगों का कम है, बट ये लोग जो हैं काफी सारे को तो नहीं कहूंगा मैं, कुछ ही लोगों के कम मार्क्स हैं, बट मुझे लगता है कि ये लोग बस आ गए होंगे कि देखूं क्वेश्चन ले लूंगा बाद में पढ़ूंगा। तो भैया बाद में कब पढ़ोगे, अब टाइम खत्म हो गया है, अगर अभी तक नहीं प्रिपेयर हुए हो तो फिर तो फिर राम भरोसे जाने दीजिए। आप उम्मीद रखना एग्जाम से बेकार है कि सिलेक्शन हो, बट ठीक है अगर आपने ऑनेस्टी के साथ ये टेस्ट दिया है और आपके मार्क्स आ रहे हैं तो आप ये मान के चलो कि आप सिलेक्शन वाली लिस्ट में आने वाले हो, क्योंकि ये मेरा एक्सपीरियंस है, मैंने बहुत काफ़ी सारे लोगों के टेस्ट लिए हुए हैं जीपीएससी में, एमपीएससी में। तो जो लोग परफॉर्म अच्छा करते हैं डेफिनेटली जो टेस्ट सीरीज में अच्छा करते हैं उनके सिलेक्शन के चांसेस भी वैसे ही रहते हैं। अनफॉर्चुनेटली कोई ऐसा रहा कि टेस्ट सीरीज में अच्छा कर रहा हो और किसी रीजन से एग्जाम में नहीं कर पाया, तो एक दो कैंडिडेट ऐसे होते हैं। बाकी ये मान के चलो कि ऑनेस्टी के साथ आपने टेस्ट सीरीज दिया है, वो केवल मेरे टेस्ट सीरीज की बात नहीं कर रहा हूँ, कहीं पे भी आप टेस्ट सीरीज दे रहे हो अगर आपके अच्छे मार्क्स आ रहे हैं तो ये मान के चलिए कि आपका सिलेक्शन श्योर शॉट है, सिलेक्शन हो जाएगा अगर टेस्ट सीरीज में आप ऊपर आ रहे हो तो। तो जो भी कैंडिडेट यहाँ पे आप देख पाओगे आपके कंपटीटर हैं कैसा स्कोर कर रहे हैं, और भी कुछ टेस्ट हैं बट मुझे लगता है कि सब में ऐसे ही है, आपको एक आइडिया हो गया होगा कि भाई टेक्निकल में तो कहाँ पे बीट कर पाएंगे और नॉन टेक्निकल में आप क्या कर सकते हो। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं और थोड़ा सा मैं आपको नॉन टेक्निकल के एनालिसिस बताता हूँ। आप लोगों ने जैसे देखा कि बहुत सारे लोग हैं जो उनका टेक्निकल में तो बहुत अच्छा स्कोर कर रहे हैं, बट नॉन टेक्निकल का हालांकि मैंने टेस्ट नहीं लिया है, केवल टेक्निकल का ही पोर्शन वो मोटर व्हीकल एक्ट का है जो कि नॉन टेक्निकल जैसा ही है, उसको हम कंसीडर कर सकते हैं। नॉन टेक्निकल वहां पे बहुत अच्छा स्कोर नहीं है लोगों का। तो मुझे ऐसा लगता है कि जो नॉन टेक्निकल वाला पोर्शन होगा उसमें ऑन एन एवरेज इसी तरीके से 40 से 50% के बीच में मार्क्स रहेंगे मैक्सिमम लोगों के। डेफिनेटली कुछ लोग होंगे जो बहुत अच्छा करेंगे।
यहाँ पे मैंने एक टारगेटेड स्कोर का वीडियो भी बनाया था, तो यहाँ पे भी मैंने कहा था कि अगर आप एवरेज हो तो इतना स्कोर करना चाहिए, अगर आप अच्छे कैंडिडेट हो, आपका जीएस जीके अच्छा तो इतना करना चाहिए। अब ये स्कोर अगर अभी तक आपने थोड़ा बहुत पढ़ा है तो मेरा एक सजेशन होगा कि एक दो दिन में आप कर सकते हो, क्योंकि आप इंजीनियरिंग के स्टूडेंट हो, आपका जो जनरल साइंस है वो ठीक ठाक होगा, ऐसा मैं एज्यूम करके चलता हूं। और मैंने जो एनालिसिस किया है पेपर का, करंट अफेयर जो आरपीएससी ने करवाए थे बहुत कम क्वेश्चन पूछे गए थे, करंट अफेयर के कुछ सेवन टू एट क्वेश्चंस पूछे गए थे। आ, 2013 के पेपर की मैं बात कर रहा हूं, 11 के पेपर की मैं जो एनालिसिस करके आपको बता रहा हूं। पॉलिटी के जो क्वेश्चन थे उस टाइम पे वो टेन टू ट्वेल्व पूछे गए थे। हम मान के चल रहे हैं कि कुछ ऐसा एवरेज, अभी एग्जामिनेशन बॉडी चेंज हुई है आपकी, बट लगता है कि ये लोग भी कुछ वही पैटर्न फॉलो करेंगे क्योंकि सिलेबस सेम है। हिस्ट्री के कुछ 22 टू 25 क्वेश्चन थे और ज्योग्राफी के 25 से लेकर 27 क्वेश्चन थे, और इकोनॉमिक्स के क्वेश्चन थे नहीं वहां पे, ठीक है। तो इकोनॉमिक्स तो आप छोड़ ही देना। मैं ये भी सजेस्ट करूंगा कि अभी आपके पास टाइम नहीं है <clears throat> बहुत ज़्यादा कि आप हिस्ट्री पढ़ पाओ, आप ज्योग्राफी पढ़ पाओ, तो ये सब भी आप छोड़ देना क्योंकि एक दो दिन बचा है, आप कुछ कर नहीं पाओगे अगर आपने पहले से नहीं पढ़ा है। एक पोर्शन जो यहाँ पे है आपका जीएस वाला, जनरल साइंस का, आपका इंजीनियरिंग का आप कैंडिडेट हो, आपका जीएस अच्छा होगा, आपको थोड़ा सा इसमें मेहनत करना। अगर आप आठ दस घंटे दे दोगे तो यहाँ पे आप अच्छा खासा स्कोर कर सकते हो। कोई भी जीएस की बुक लेके पढ़ लो, इससे पहले मैंने बताया था अरिहंत की बुक आती है जीएस की, जनरल साइंस की, ठीक ठाक चीजें उसमें दिया गया है, आपको उसमें उसके फंडामेंटल पढ़ लेने, आप अच्छे खासे क्वेश्चन कर पाओगे। जीएस के क्वेश्चंस आसानी होते हैं, आप लोगों ने भी देखे होंगे। तो यहां से बहुत ज्यादा क्वेश्चन आया था, कुछ 45 टू 50 क्वेश्चन थे जीएस के, ठीक है। तो आप जीएस पे अगर फोकस करोगे तो आप ये जो एवरेज स्कोर है ना, मान लीजिए कि 40 भी कर पाते हो तो इसके आसपास तो पहुंच ही जाओगे, और कुछ एक दो चार क्वेश्चन तो आपको हिस्ट्री ज्योग्राफी के सही कर ही लोगे। ज्योग्राफी में मैंने वो सारे क्वेश्चन डाल दिए ना कि कौन सी फसल उगाई जाती है, कौन सी पहाड़ी कहाँ पे है, नदी कहाँ पे है, वो सारे क्वेश्चन ज्योग्राफी में मैंने ऐड किए हैं। हिस्ट्री में वो सारे क्वेश्चन ऐड किए हैं, कोई रेवोल्यूशन हुआ है, मान लीजिए कोई वॉर हुई है, तो कुछ कुछ क्वेश्चन मुझे लगता है कि वहां से भी आप दो चार क्वेश्चन तो सही कर ही सकते हो, अगर कुछ भी नहीं पढ़े होगे तो थोड़ा बहुत कॉमन सेंस के बेसिस पे कर सकते हो। तो ये जो एवरेज स्कोर है आठ दस घंटा, दस बारह घंटा अगर आप जीएस पढ़ लेते हो, अगर आपका जीएस ऑब्वियसली इंजीनियरिंग के हो तो थोड़ा अच्छा होगा, तो आप कर सकते हो। मुझे ऐसा लगता है कि ये एवरेज स्कोर तक पहुंच सकते हो। अगर आप अभी से हार के बैठ जाओगे यार इसमें मेरा कुछ नहीं हो जाएगा, काफी सारे लोग कह रहे थे कि मैं पूरा छोड़ दूं क्या, कि मैंने कुछ नहीं पढ़ा है। देखो पूरा छोड़ के जाओगे, अब ऐसा नहीं है कि आप टेक्निकल में जाके सीधा लोगों को बीट ही कर दोगे। कुछ लोगों को टेक्निकल में आपने देखा कि सारे लोग अच्छे स्कोर कर रहे हैं, तो वहां पे डिफरेंस क्रिएट नहीं कर पाओगे आप, बहुत ज्यादा डिफरेंस आप इन्हीं दोनों पेपर में कर सकते हो, तो आप एकदम इनको छोड़ के नहीं जा सकते। थोड़ा पढ़ ले, प्रीवियस ईयर के पेपर जो दो तीन है ये जरूर देख लें। में भी स्टैटिक जो आपका चाहे हिस्ट्री हुआ चाहे ज्योग्राफी हो, उसके क्वेश्चन डायरेक्टली आ जाएं। और भी एक दो साल के पेपर आप देख सकते हो तो देख लो इन दो तीन दिनों में। तो प्रीवियस ईयर के पेपर जरूर देख लें और कोशिश करें कि जीएस के जितने क्वेश्चंस हैं वो सॉल्व कर लें। जीएस के क्वेश्चन डायरेक्टली आ सकते हैं वहां पे और आसानी से आप कर सकते हो। तो जीएस कर लेना आप, बाकी सब छोड़ सकते हो, आप क्विट कर सकते हो। लैंग्वेज का मुझे बहुत ज़्यादा ज्ञान नहीं है, जब मुझे खुद को ज्ञान नहीं है तो मैं आपको क्या ही ज्ञान दूंगा। लैंग्वेज आप अपने हिसाब से देख लो या कई सारे यूट्यूब चैनल आप फॉलो कर रखे हो, उम्मीद करता हूँ वहाँ के हिसाब से आप Strategy बना लोगे। बाकी ये जो आपको मैंने दिखाया स्टैटिक्स, सारे लोगों का प्रिपेयर्ड भाई बहुत अच्छा कर रहे हो। जितना मैं एक्सपेक्ट कर रहा था कि जितना आप कर पाओगे उससे अच्छा आप लोग कर रहे हो। तो मुझे लगता है कि आप टेक्निकल में तो बहुत अच्छा करने वाले हो। आप सभी जो लोग सेलेक्ट होंगे वो तो खैर अच्छे वाले ही होंगे और उनका स्कोर मैंने पहले ही आपको दिखा दिया। तो चलिए, this is the end of this video. Thank you so much for watching this. मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए all the best, good luck.